आज हम बिना ओवन के कढ़ाई में ही हम CAKE बनाएँगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया से CAKE कढ़ाई में भी बन जाता है। तो चलिए हम बनाते हैं इसे कैसे बनता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, bell icon को प्रेस कर दीजिएगा। तो इस CAKE को बनाने के लिए हमने एक कप OATS लिए हैं और एक कप दूध। तो OATS में हम एक कप दूध डाल देंगे और इसे 10 मिनट के लिए भिगोने छोड़ देंगे। अब हम दूसरा बाउल लेंगे और दूसरे बाउल में एक अंडा तोड़ेंगे और इस अंडे में चीनी डाल लेने हैं दो तीन चम्मच या आप अपने स्वाद के अनुसार। और यहाँ पर हम चॉकलेट पाउडर डालेंगे तीन चम्मच। इसका मिश्रण बना लेंगे। मिश्रण तैयार होने के बाद हम दो केले लेंगे और इसे भी मैसेंगे एक कटोरी में। चम्मच के द्वारा इसे हम अच्छी तरह से मैस लेंगे। मैस जाने के बाद इसे हम भीगे हुए OATS में डालेंगे और चॉकलेट के मिश्रण को भी OATS में डाल लेंगे। अब हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट डाल लेते हैं, जैसे किशमिश, अखरोट, बादाम के कुछ टुकड़े और नारियल के बूरे। तो नारियल का बूरा हम इसमें डाल देंगे तीन चार चम्मच और थोड़ा सा वनीला एसेंस डालेंगे और सारे को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसका मिश्रण अच्छी तरह से बना लेने के बाद हम एक CAKE टिन लेंगे और CAKE टिन को तेल से हम इस तरह का ग्रीस कर लेंगे और बटर पेपर नीचे डाल के ऊपर से भी हम तेल ग्रीस कर लेंगे। बटर को हम CAKE टिन में डालेंगे और ऊपर से इस तरह प्लेन कर देंगे और ऊपर से बादाम कटे हुए दो चार डाल देंगे। अब हम इधर कढ़ाई को प्री हीट कर लिए हैं पाँच मिनट के लिए। तो ये गर्म हो गया है, इसमें हम CAKE टिन को डालेंगे और कवर करके इसे हम 20-25 मिनट तक बेक करेंगे। 20-25 मिनट के बाद कवर हटाएँगे और इसे हम चेक करके देखेंगे। तो ये देखिए फोर्क नीट एंड क्लीन निकला है। इसे हम निकाल कर ठंडा कर लेंगे और ठंडा होने के बाद ये देखिए चाकू थोड़ा इधर किनारे किनारे से हमें घुमा लेने ताकि आसानी से निकल जाए। प्लेट में इसे हम पलट लेंगे और इसमें जो बटर पेपर डला हुआ था, इस बटर पेपर को हम इस तरह से उधेड़ कर निकाल लेंगे। सीधा कर लेंगे इसको प्लेट में और इसमें हम ऊपर से शुगर पाउडर इस तरह से छिड़क देंगे और छिड़कने के बाद इसे हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए हमने कट कर लिया है। यमी CAKE तैयार हो गया है। ये OATS से बना है तो काफ़ी हेल्दी भी है। आपको पसंद आए तो आप ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए इसे हम प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो इस तरह से एक छोटे से प्लेट में हम इसे निकालेंगे सारे कट को, और निकालने के बाद इसमें हम चॉकलेट सिरप ऊपर से डाल देंगे। यमी सा CAKE रेडी है। तो ये देखिए कितना यमी और अच्छा दिख रहा है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली एक इसी तरह की नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।